हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है जलन। हे भगवान, अरे मेरी माँ, हाथों में बहुत जलन हो रही है। पिंकी बेचारी इधर से उधर तड़प रही है और उसी समय उसने गलती से उसी हाथ से नाक के पास खुजा दिया। वहाँ भी जलन के मारे बुरा हाल हो गया। ससुराल में आज पहली बार उसे खलमूसल में लाल मिर्च पीसनी पड़ गई। मायके में तो माँ ने ये सब कभी करने नहीं दिया। वैसे तो कभी कभी धनिया और नमक कूटा था, लेकिन लाल मिर्च माँ खुद ही मुंह पर कपड़ा बांधकर कूटती थी, जिससे उसकी भस ना लगे। जब भी पिंकी कूटने को कहती तो मना कर देती, मिर्च तुम मत कूटो वरना बहुत जलन होगी। आज ससुराल में उसे लाल मिर्च कूटनी पड़ गई और उसने ध्यान ही नहीं दिया कि मुंह पर कपड़ा बांध लेती और हाथ में दस्ताने पहन लेती। उसको तड़पते देख उसकी सासू माँ आई और बोली, बहू जरा ध्यान से काम किया करो, क्या नौसिखिए वाले काम करती हो, इतना पता नहीं कि मिर्च कूटते समय ध्यान रखते हैं। माँ जी मायके में कभी नहीं कूटी, इसलिए ध्यान नहीं गया, कहकर फिर से रुआसी हो गई। मायके में तो कोई नहीं करता, लेकिन ससुराल में सबको करना पड़ता है। कल को सिलबट्टे पर चटनी पीसने पड़ेगी तो कैसे पीसोगी? हमारे यहाँ तो हर सब्जी ताज़ा मसाला सिलबट्टे पर पीस कर ही बनती है। अब इसकी आदत डाल लो, समझी। अभी शुरू शुरू में जलन होगी, बाद में पता भी नहीं चलेगा। अभी जाओ अपने हाथों में और नाक के पास देसी घी लगा लो, जलन खत्म हो जाएगी। दूर खड़ा पिंकी का पति राहुल ये सब देख रहा था और उससे पिंकी का तड़पना नहीं देखा जा रहा था। वो दूसरे दिन ऑफिस से आया तो अपने साथ मिक्सी लेकर आया और अपनी माँ को देते हुए बोला, माँ ये मुझे गिफ्ट मिला है, ये मिक्सर ग्राइंडर है, इसमें आप सब मिर्च मसाले पीस सकती हैं और आपके हाथों में जलन भी नहीं होगी, आपका हर काम इससे आसान हो जाएगा। राहुल अपनी बात कहकर कनखियों से अपनी नई नवेली पत्नी पिंकी को देखने लगा। वाह बेटा, अब समझ में आया, इतने सालों से माँ कुछ कहती नहीं थी तो माँ को कोई तकलीफ नहीं होती थी, इसलिए किसी ने कभी मेरे बारे में सोचा भी नहीं। बीवी को तड़पते देख आज घर में तुरंत मिक्सर ग्राइंडर आ गया। अरे श्रीमती जी, पुरानी बातें याद करने से कोई फायदा नहीं, समय के साथ बदलने में ही अपनी भलाई है। राहुल मिक्सर ग्राइंडर ले आया तो क्या सिर्फ पिंकी को ही आराम मिलेगा, आपको नहीं? आपको भी तो आराम मिलेगा। इसलिए बेटा बहू दोनों का धन्यवाद करो और खुश रहो। अच्छा जल्दी से कुछ बढ़िया सा पीस कर हमें भी खिलाओ बनाकर। राहुल के पिताजी गया प्रसाद जी ने बात को हल्का करते हुए अपनी पत्नी को छेड़ा। हाँ आपकी बात बिल्कुल सही है, जलन तो मेरे भी हाथों में बहुत होती थी, लेकिन मैंने कभी किसी से कहा नहीं, इसलिए किसी ने कभी समझा भी नहीं। इसलिए तो माँ मैं कहता हूँ कि अपनी तकलीफ छुपाओ मत, हम सबको बताओ जिससे उसका निदान किया जा सके।
कल अगर पिंकी जलन से तड़पती नहीं तो हम सबको कैसे पता चलता कि उसे तकलीफ है। और देखो पता लगते ही मैंने उसकी समस्या हल कर दी। ऐसे ही आप कहती तो मैं भी आपकी भी समस्या चुटकियों में हल कर देता। अगर पिंकी मेरी पत्नी है तो आप मेरी माँ हो। आपका हक उससे पहले है अपने बेटे पर। विश्वास ना हो तो आजमा कर देख लो। अपनी बात से मुकरूंगा नहीं और तुम्हारी हर तकलीफ दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा। कहते हुए राहुल माँ के गले लग गया। बस अपने बेटे के मुंह से इतनी प्यारी बातें सुनकर वो तो गदगद हो गईं और सब भूलकर उसे सीने से लगाकर बोली, मेरा बच्चा सदा खुश रहे। ये सब देखकर पिंकी को भी बहुत अच्छा लगा कि उसका पति उसे ही नहीं अपने पूरे परिवार से प्यार करता है और अपनी जिम्मेदारियों को निभाना भी बखूबी जानता है। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।